अब समझिए sp3 संकरण या sp3 Hybridization. देखिए किस तरीके से एक्सप्लेन करेंगे इसको। जब किसी परमाणु के बाह्य कोश पर असमान ऊर्जा के एक एस और तीन पी ऑर्बिटल आपस में मिलकर एक समान ऊर्जा के चार परमाणु ऑर्बिटल बनाते हैं, तो इस तरह बने परमाणु ऑर्बिटल कहलाते हैं sp3 संकर ऑर्बिटल, और ये घटना कहलाती है sp3 संकरण। Sp3 संकरण में अणु की ज्यामितीय संरचना चतुष्फलकीय यानी टेट्राहेड्रल होती है और <clears throat> सहसंयोजक बंधों के मध्य 109 डिग्री 28 मिनट का कोण होता है। ये sp3 संकरण मीथेन, सीलेन, SiH4, कार्बन टेट्राक्लोराइड आदि में पाया जाता है। उदाहरण के लिए समझेंगे आप CCl4 यानी कार्बन टेट्राक्लोराइड में sp3 संकरण। आप देख रहे हैं कार्बन टेट्राक्लोराइड में कार्बन के एक परमाणु से कितने क्लोरीन के परमाणु जुड़े हुए हैं? चार। ऐसी स्थिति में आप पाएँगे कि कार्बन में चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, लेकिन जब ग्राउंड स्टेट में इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखते हैं हम कार्बन का, तो दो और चार अर्थात one S two, two S two और two P X one, two P Y one और two P Z zero. Level, energy level के हिसाब से देखें तो ये वन एस है, इसमें ये दो इलेक्ट्रॉन हैं, टू एस इसके बिल्कुल ऊपर बनाया गया है, इसमें ये दो इलेक्ट्रॉन हैं और मध्य से ऊपर बनाया गया है टू पी। तो टू पी में आप पी उपकोष में जानते हैं तीन ऑर्बिटल होते हैं, two P X, two P Y और टू पी जेड। हुंड के नियम के अनुसार पी उपकोष में दो इलेक्ट्रॉन हैं तो कैसे भरेंगे? एक एक। इसका मतलब ये ग्राउंड स्टेट में जो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है इसके अनुसार दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है और ये यहाँ ये इंगित करता है कि इसमें केवल क्लोरीन के दो परमाणु जुड़ सकते हैं, जबकि क्लोरीन के कितने परमाणु जुड़े हुए हैं? चार। इसका मतलब व्यवस्था किसी दूसरे तरीके से है। तो वो दूसरे तरह की व्यवस्था क्या है कि एक्साइटेड कंडीशन में टू एस में से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर पी उपकोश में चला जाता है। कहां पर? टू पी जेड में। तो इस तरीके से ये चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं। अर्थात एक्साइटेड कंडीशन में ये जो इलेक्ट्रॉन विन्यास है कार्बन का, ये इस तरह हो जाता है, दो और चार, one S two, two S one, two P X one, two P Y one और two P Z one. Energy level के हिसाब से ये वन एस में दो इलेक्ट्रॉन है और टू एस और two P X, two P Y और टू पी जेड में जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है इस तरीके से है, एक एक इलेक्ट्रॉन है। अर्थात आप यहां देख रहे हैं कि इसमें कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं? चार। इसमें ये टू एस से है, two P X, two P Y और टू पी जेड, एक एस ऑर्बिटल और तीन पी ऑर्बिटल जो यहां असमान ऊर्जा के थे, यहां एक ही लेवल में हो गए हैं। ये इंगित कर रहा है कि अब इनकी ऊर्जाएं एक समान हो गई हैं। तो कुल कितने परमाणु ऑर्बिटल बना रहे हैं? चार। तो ये जो चार परमाणु ऑर्बिटल बने हैं जिनमें एक एस है और तीन पी ऑर्बिटल है, ये कहलाते हैं sp3 संकर ऑर्बिटल। sp3 संकर ऑर्बिटल, और ये घटना कहलाती है sp3 संकर। अब यहां पर चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देख रहे हैं आप। ये चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्लोरीन के चार परमाणुओं से ओवरलैपिंग करके नए रासायनिक बंध बनाते हैं, जिससे उस अणु की जो ज्यामितीय संरचना है वो चतुष्फलकीय होती है। चतुष्फलकीय कैसे? उस चतुष्फलक के बीचों बीच ये कार्बन का परमाणु होता है और चारों कोनों की तरफ क्लोरीन के चार परमाणु होते हैं। उनमें जो सहसंयोजक बंध बनते हैं उन सहसंयोजक बंधों में 109 डिग्री 28 मिनट का कोण होता है। आप इस तरीके से स्ट्रक्चर बना सकते हैं। मान लो यहां पर ये कार्बन परमाणु है, एक ऊपर बिल्कुल, एक थोड़ा सीध से नीचे, इस सीध से नीचे, और इसको एक को चाहे तो इधर को घुमा लें आप, चाहे इधर को घुमा दें। आप इधर को घुमा दें, जैसे पहले ही उधर को घुमाया था। अब आप इनको डॉटेड लाइन से जोड़ दें इस तरीके से।
ये कार्बन परमाणु है, चारों कोनों पर जुड़े हुए हैं क्लोरीन के परमाणु, इस तरीके से। तो आप देखेंगे ये लाइन बिल्कुल सीध में ना हो, इसको और थोड़ा सा आप इधर कर सकते हैं ऐसे। ये चार क्लोरीन के परमाणु हैं। तो आप देखेंगे ये प्रत्येक कोण 109 डिग्री 28 मिनट का होता है। एक बार फिर मैं इधर बता देता हूं, देखिए किस तरीके से एक कार्बन परमाणु के लिए यहां पर पॉइंट कर लें, दूसरा थोड़ा सीधने ना करके थोड़ा नीचे, इससे थोड़ा नीचे, और इसको चाहे इधर चाहे इधर, ताकि सीध में ना हो, एक ऊपर, इन चारों कोनों को मिला दीजिए आप इस तरीके से। ये एक चतुष्फलक है जिसके केंद्र में ये कार्बन परमाणु है और चारों क्लोरीन के परमाणु इसमें चारों कोनों पर हैं। Cl, जैसे मीथेन में चारों हाइड्रोजन परमाणु थे, इस तरीके से। तो ये है सी सी एल फोर अणु में sp3 संकरण। आगे समझिए sp3d या dsp3 संकरण। देखिए, जब किसी परमाणु के बाह्य कोश पर असमान ऊर्जा के एक एस, तीन पी और एक डी ऑर्बिटल आपस में मिलकर एक समान ऊर्जा के पांच परमाणु ऑर्बिटल बनाते हैं, तो इस प्रकार बने परमाणु ऑर्बिटल sp3d संकर ऑर्बिटल कहलाते हैं और ये घटना sp3d संकरण कहलाती है। यदि d orbital n minus one कोश का होता है, अर्थात सबसे बाहरी से एक भीतर का होता है, तो इस तरह जो ऑर्बिटल बनते हैं वो dsp3 संकर ऑर्बिटल कहलाते हैं और तब घटना dsp3 संकरण कहलाती है। dsp3 संकरण में अणु की ज्यामितीय संरचना त्रिभुजाकार या त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय होती है, अर्थात ट्राइगोनल बाइपिरामिडल होती है। इसमें तीन कोण 120 डिग्री और दो कोण 90 डिग्री के होते हैं। ये रेयर एग्जाम्पल है, जैसे PCl5 या PBr5।
में इस प्रकार का संकरण होता है। उदाहरण के लिए हम PCl5 में समझाएं तो आप देख रहे हैं PCl5 में फास्फोरस के एक परमाणु से क्लोरीन के कितने परमाणु जुड़े हुए हैं? पांच परमाणु जुड़े हुए हैं। जब फास्फोरस 15 का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो 2 8 5 आता है। SPDF में करेंगे one S two, two S two और two P six, three S two और थ्री पी। आप यहां देखेंगे कि देखिए थ्री पी के लिए कितने इलेक्ट्रॉन बचे हैं? तीन। अब पी में तीन उपको, पी उपकोष में तीन ऑर्बिटल होते हैं तो थ्री पी एक्स में एक इलेक्ट्रॉन, थ्री पी वाई में एक इलेक्ट्रॉन और थ्री पी जेड में एक इलेक्ट्रॉन, इस तरीके से। यानी एनर्जी लेवल के हिसाब से अगर हम समझाएं तो देखिए ये थ्री एस है, यहां पर ये दो इलेक्ट्रॉन, इससे मध्य से ऊपर बनेगा three P X, three P Y और थ्री पी जेड, इस तरीके से three P X, three P Y और थ्री पी जेड में एक एक इलेक्ट्रॉन है। तो आप यहां देख रहे हैं कितने इलेक्ट्रॉन हैं? तीन इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड हैं। आप जानते हैं तीसरे कोष में तीन उपकोष होते हैं, एस, पी और डी। इसका मतलब जो three D one, three D two, three D three, three D four और थ्री डी फाइव हैं, ये खाली हैं, अर्थात इनमें कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है। समझ में आ रहा है? इसको हम ऐसे ऊपर करके दिखा सकते हैं पांच ऑर्बिटल को, एक, दो, तीन, चार और पांच, ये बिल्कुल खाली हैं। Three D one, three D two, three D three, three D four, three D five. अंतर करने के लिए one two three four five कर दिया है, ठीक है। देखिए पहले सेल में केवल एक उपकोष होता है एस, दूसरे में दो होते हैं एस और पी, तीसरे में तीन होते हैं एस, पी और डी। तो इसके एस में दो इलेक्ट्रॉन है, पी में तीन इलेक्ट्रॉन है और डी उपकोष कैसा है? खाली। ये पांच ऑर्बिटल दिखाए गए हैं क्योंकि डी उपकोष में पांच ऑर्बिटल होते हैं। तो आपको देख के पता लग रहा है कि इनका एनर्जी लेवल क्योंकि ऊपर नीचे बनाए गए हैं तो थ्री एस से ज्यादा एनर्जी किसकी है? थ्री पी की, और थ्री पी से ज्यादा किसकी है? थ्री डी की। ऊपर नीचे बनाए गए हैं। इसमें केवल तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं जो ये इशारा करते हैं या ये बताते हैं कि इससे केवल तीन ही मोनोवैलेंट कंपाउंड या मोनोवैलेंट एटम परमाणु जुड़ सकते हैं किसी के भी। जैसे यहां पर क्लोरीन के पांच हैं तो पांच की तरफ इशारा नहीं कर रहा, वो किसकी तरफ इशारा कर रहा है? केवल तीन क्लोरीन के परमाणु के जुड़ने का। क्योंकि रासायनिक बंध जब बंध तो देखिए असलियत में ग्राउंड स्टेट में जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इस तरह का होता है वो एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास चेंज हो जाता है। एक्साइटेड स्टेट में क्या होता है कि कार्बन, ये फास्फोरस 15 का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 2 8 5, ये one S two, two S two, two P six, three S two, three P X one. अब यहां पर देखिए थ्री एस वन हो जाता है, यानी इस थ्री एस में से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर थ्री डी वन में चला जाता है, तो 5 इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड हो जाते हैं। तो three P X one, three P Y one, three P Z one और three D one one, three D two zero, three D three zero, three D four zero और three D five zero. Energy level के हिसाब से हम इस तरीके से बना देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। अब यहां पर देखिए ये थ्री एस है, three P X, three P Y, three P Z, three D one, three D two, three D three, three D four और थ्री डी फाइव। इनमें देखिए थ्री एस में एक इलेक्ट्रॉन आगे कहां तक, थ्री डी वन तक, इस तरीके से एक लेवल में बनाए हैं। तो यहां पर एक एस ऑर्बिटल है और तीन पी ऑर्बिटल और एक डी ऑर्बिटल, यानी one S plus three P plus A one D orbital आपस में मिलकर पांच एक समान ऊर्जा के ऑर्बिटल बना रहे हैं और ये कहलाएंगे एस पी थ्री डी संकर ऑर्बिटल। इस तरीके से पांच परमाणु ऑर्बिटल बना दीजिए आप।
इसमें ये वन एस है, वन एस नहीं थ्री एस, और ये three P X, three P Y, three P Z और थ्री डी वन, इस तरीके से। तो आप देख रहे हैं पाँच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं। ये पाँच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्लोरीन के पाँच परमाणुओं से ओवरलैपिंग करके नई रासायनिक बंध बनाते हैं, जिससे उस अणु की जो संरचना है वो कैसी होती है, त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय, अर्थात ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। किस तरीके से कर सकते हैं आप, ऐसे समझिए ये त्रिभुजाकार संरचना है, इसके केंद्र में फास्फोरस का परमाणु होता है, तीन क्लोरीन के परमाणु इस ट्रायंगुलर के कोनों की तरफ इस तरीके से सहसंयोजक बंध से जुड़े होते हैं, इस तरीके से। प्रत्येक कोण कितने का होता है, 120 डिग्री का। और इस तल से ऐसे समझिए एक लंबवत ऊपर की तरफ सहसंयोजक बंध, जिसके कोने पर क्या होता है, सिरे पर क्लोरीन का परमाणु, तो इनसे सभी भुजाओं से 90 डिग्री का हो जाएगा, और एक इसके नीचे की तरफ। तो हम इसको इस तरीके से दिखा देंगे, जैसे ये लंबवत भुजा है तो ये तो हमने इस तरीके से यहाँ पर क्लोरीन का परमाणु, और इसको दिखा देंगे डॉटेड लाइन से, क्योंकि ये इसके नीचे तक डॉटेड लाइन है और उससे नीचे कैसा आ गया, डार्क लाइन, ये क्लोरीन का। तो इसके पाँच क्लोरीन के परमाणु इस तरीके से होते हैं। तो आप देख रहे हैं ये तीन कोण कितने के हो गए, 120 डिग्री के, और ये जो है दो, एक ऊपर की तरफ 90 डिग्री का, एक ये नीचे की तरफ 90 डिग्री का। अब द्विपिरामिडीय स्थिति कैसी हो जाएगी, आप समझिए कि इसके कोने से अगर हम क्लोरीन के तीनों परमाणुओं की तरफ लाइन खींचें तो एक पिरामिड ऊपर की तरफ बन जाएगा और एक पिरामिड नीचे की तरफ। जैसे मैं आप लोगों को इस तरीके से समझा रहा था कि देखिए ये ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर है, इस ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर में अगर हम ऐसा माने कि देखिए ये इसके बीचों बीच फास्फोरस का परमाणु है, तीन क्लोरीन के परमाणु इसके तीन कोनों की तरफ, ऐसे समझ आ गया। तो ये तीनों कोण कितने के हो गए, 120 डिग्री के। यहां पर क्या है, फास्फोरस का परमाणु, इसके तीनों सिरे पर क्या है, क्लोरीन के परमाणु, एक दो तीन, और एक बंध लंबवत ऊपर की तरफ ऐसे और एक नीचे की तरफ लंबवत, तो ये दो कोण कितने के हो जाएंगे? 90 डिग्री के। तो पांच क्लोरीन के परमाणु सहसंयोजक बंधों के सिरे पर। अब देखिए जो पिरामिडीय स्थिति है बाई पिरामिडल, वो कैसे हो जाएगी कि ये क्लोरीन का परमाणु है, इस क्लोरीन के परमाणु से इन तीनों क्लोरीन के परमाणुओं की तरफ जब हम एक लाइन खींचेंगे तो वो एक पिरामिड ऊपर की तरफ बन जाएगा और दूसरा पिरामिड नीचे की तरफ। तो PCl5 की जो स्ट्रक्चर होती है कैसी होती है? त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय, अर्थात ट्राई एंगुलर बाइपिरामिडल, जिसमें तीन कोण 120 डिग्री के और दो कोण 90 डिग्री के होते हैं। तो मेरे ख्याल में आपको समझ में आ गया होगा।